X square plus six x minus a square plus two a minus eight equal to zero. हमें एक्स का वैल्यू फाइंड करना है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसका पहले फैक्टर निकालते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे x square plus six x minus bracket में a square plus four a minus two a minus eight equal to zero. इसके बाद लिखेंगे x square plus six x minus bracket में इसमें से ए कॉमन लेंगे तो लिखेंगे ए प्लस फोर और यहाँ से माइनस टू कॉमन लेंगे, लिखेंगे two a plus four equal to zero. ठीक है, अब इसमें से देखिए a plus four a plus four common होगा तो लिखेंगे x square plus six x minus a plus four और अगले ब्रैकेट में ए माइनस टू, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। अब देखिए इस पूरे का हम फैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पर हम लिखते हैं एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर लिखेंगे ए प्लस फोर, ठीक है, ए प्लस फोर और लिखेंगे minus a minus two, a minus two और क्लोज, और यहाँ पर लिखेंगे एक्स, फिर लिखेंगे माइनस ए प्लस फोर और लिखेंगे a minus two equal to zero. ठीक है, देखिए अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो ए ए कैंसिल हो जाएगा, ये ऐड हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, तो हमें सिक्स एक्स हमें मिल जाएगा। ठीक है, आगे हम यहाँ पर देखिए इसको ब्रेक करेंगे तो लिखेंगे x square plus a plus four x minus, यहाँ पर लिखेंगे ए माइनस टू एक्स, फिर लिखेंगे माइनस ए प्लस फोर, फिर लिखेंगे a minus two equal to zero. इसके बाद इसमें देखिए कॉमन लेंगे तो लिखेंगे x x plus a plus four minus, और इसमें से देखिए a minus two, a minus two common हो रहा है तो लिखेंगे ए माइनस टू और ब्रैकेट में हो जाएगा x plus s plus a plus four equal to zero. इसके आगे देखिए अब देखिए ये पूरा पार्ट क्या हो रहा है, कॉमन हो रहा है, तो लिखेंगे x plus a plus four, ठीक है, और ये बचेगा क्या एक्स और ए माइनस टू, तो लिखेंगे एक्स माइनस में ब्रैकेट में लिख देंगे ए माइनस टू, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। अब देखिए दोनों ज़ीरो के इक्वल में है तो इसको हम लिख सकते हैं x plus a plus four equal to zero, तो इसको इधर लाएंगे माइनस हो जाएगा, लिखेंगे x equal to minus a minus four, ठीक है, और इसको भी लिखेंगे एक्स माइनस ब्रैकेट में a minus two equal to zero, तो लिखेंगे एक्स इक्वल टू, इसको इधर लाएंगे तो प्लस में हो जाएगा, लिखेंगे ए माइनस टू। तो ये देखिए हमें एक्स का दो सोल्यूशन मिल गया।